नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। स्टार्ट करने वाले हैं BA 4th semester geography का ये रहने वाला है यूनिट नंबर 1 का क्वेश्चन नंबर 6। ठीक है, हम यहाँ पर geography को देख रहे हैं और geography जल्द ही हम बहुत कम समय में इसको कवर करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन के लिए। पहली बात बता दूं, मैं हमने, मैंने आपके हिस्ट्री के सारे लेक्चर करा दिए, थ्योरिकल और एमसीक्यू। मैंने आपके हिंदी के भी दोनों पेपर और हिस्ट्री के दोनों पेपर सब कुछ मैंने आपको कहा रखा है। ठीक है, अगर आपको पूरा सिलेबस इसका चाहिए तो हमारी साइट पर जाना पड़ेगा Paper Hacker डॉट इन। उसको आप, उस पर आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट भी उपलब्ध करा रखे हैं हमने पूरे के पूरे Notes. आपको PDF Notes करना है, PDF Notes करना है तो आपको कुछ पे करना पड़ सकता है। अगर आप ऐप Notes Download करना चाहते हैं, वही जो ऐप Notes करना चाहते हैं उनको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा पूरा की पूरा सिलेबस। तो जाना पड़ेगा आपको कहाँ पर, Paper Hacker डॉट इन पर। ठीक है, हमारी साइट पर, वहाँ पर आपको सब कुछ उपलब्ध है। तो वहाँ जाइएगा, प्लेलिस्ट भी आपको वहीं मिल जाएंगी बिल्कुल ईजिली। बटन है 4th semester का, उसके अंदर जाना है आपके लिए। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन के लिए बात करेंगे। आज देखेंगे मिट्टी संरक्षण पर टिप्पणी लिखी है। क्या देखेंगे? मिट्टी संरक्षण, मिट्टी के बचाव पर आपको क्या बताना है, निबंध लिखना है। ठीक है, तो बात करते हैं उत्तर। मिट्टी संरक्षण नवीनतम कृषि विज्ञानों में से एक है। इस शब्द की उत्पत्ति संयुक्त राज्य अमेरिका के कृषि विभाग के डब्ल्यू जे स्पाईमैन, कौन थे? कृषि विभाग में एक रहते थे, डब्ल्यू जे स्पाईमैन के द्वारा की गई थी। ठीक है, तो बात करते हैं इसका अर्थ मजबूती के साथ मिट्टी क्षरण को रोकना ही था, लेकिन आधुनिक समय में इसके अंतर्गत हमारे मिट्टी संसाधनों का बचाव, निर्वाह तथा सुधार में मापन और संशोधनों को शामिल किया जाता है। ठीक है, तो बात करेंगे मिट्टी संरक्षण का उद्देश्य मिट्टी को अपने स्थान पर कायम रखने, उसकी उर्वरकता और अन्य तत्वों की अभिवृद्धि करना है। अतः मिट्टी से दीर्घकालीन दृष्टिकोण से अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए मिट्टी संरक्षण अनिवार्य हो जाता है। ठीक है, तो बात करेंगे मिट्टी संरक्षण की विधियों के बारे में। ठीक है, तो बात करते हैं संरक्षण की आधुनिक विधियां। बात करते हैं 1930 में प्राथमिक शोध विचार में के क्रमशः विकास का परिमाण है। कौन सा? 1930 के शोध विकास का ये परिमाण देखने को मिल जाता है मिट्टी संरक्षण की विधियां। तो बात करते हैं अन्य विधियां भी आधुनिक खोजों के परिणाम स्वरूप विचार इस प्रकार प्रस्तुत किए हैं। जैसे बात करें वर्तमान वृक्षारोपण में सुधार करना, अनावश्यक पशुओं को कम करना, बात करते हैं खाद के उचित तरीके अपनाना, बात करेंगे वैज्ञानिक फॉर्म प्रबंधन करना, समुच्चय रेखीय जुताई समतल करने हेतु, और बात करते हैं थोड़ी वर्षा को नियंत्रित करने, सड़क की नालियों के नियंत्रण करना और नाली को बंद करने तथा धरती, बात करते हैं परती भूमि होगी यहाँ पर, ठीक है, परती भूमि को कम करना आदि के संरक्षण फलदा, बात करते हैं फलदायी हो सकते हैं, मतलब लाभकारी हो सकते हैं। तो बात करते हैं नवीन प्रमुख संरक्षण विधियां निम्नलिखित हो जाती हैं। तो अब हम इनको देखेंगे किनको, विधियों के लिए। तो पहली विधि देखिए समुच्चय रेखीय बांध बनाना, मतलब समुद्र रेखीय, इस प्रकार से हमें बनाना है समुच्चय रेखीय। समुच्चय रेखीय बात कर रहा है, अगर रेखी की बात करें ऐसी भी रेखा होती है, ऐसी भी रेखा होती है, समुच्चय रेखीय की बात कर रहा है। ठीक है, चलो तो स्टार्ट करते हैं। तो बात करते हैं इस विधि के इस विधि में ढालू स्थानों पर समुच्च रेखीय पर बांध बनाकर एक लंबे ढाल को छोटे-छोटे भागों में बदल दिया जाता है। ठीक है, बात करते हैं जिसके कारण पानी एक साथ तेजी से टकरा ना सके, जिससे विभिन्न स्थानों पर समा, आ, बात करते हैं समाता समाता जाता है। जैसे ऐसा बात करते हैं कि इस प्रकार से अगर हम समुच्चय वायु बना देंगे तो यहाँ पर टकराएगा, यहाँ टकराएगा, यहाँ टकराएगा, यहाँ, मगर यहाँ नहीं टकराएगा। तो इस प्रकार से क्या होगा, बांध की टूटने की, क्षति होने की क्या हो जाएगी संभावना बहुत ना के बराबर होती है, और समुच्चय में होते हैं तब। ठीक है, तो बात करते हैं इससे दूसरा लाभ यह भी है कि छोटे-छोटे बांधों में बांधों में रुके हुए पानी को मिट्टी अधिक मात्रा में सोख लेती है, जिससे जल स्तर ऊंचा रहता है। बात करते हैं उथली, मध्यम और मध्यम गहरी भूमि में कृषकों को ऐसे बांध बहुत लाभदा-, लाभकारी सिद्ध होते हैं। ठीक है, समुच्च रेखियों के अनुसार वृक्षारोपण करना भी मिट्टी के कटाव को कम करने में सहायता होती है। ठीक है, अगले बढ़ते हैं, नेक्स्ट विधि की बात करेंगे तो समुच्च रेखीय जुताई के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसके अंतर्गत ढालदार भूमि पर, इसके अंतर्गत ढालदार भूमि पर समुच्च रेखीय के अनुरूप जुताई की जाती है, जिसके ढाल की प्रवणता विभिन्न स्थानों पर अवरुद्ध हो जाती है। मतलब ढाल की प्रवणता क्योंकि हम ऐसा बना देंगे, ठीक है, तो यहाँ की यहाँ पर खाला हो जाएगा, यहाँ ऊंचा हो जाएगा। तो अगर बाई चांस यहाँ पर थोड़ी बहुत बाढ़ आती है तो हमारी मिट्टी रिलने के बजाय इसी नाली में गिर कर क्या हो जाएगी, हमारा मृदा अपरदन रुक जाएगा। तो वही देखा है समुच्च रेखीय जुताई के बारे में। इसके अंतर्गत ढालदार भूमि पर समुच्च रेखीय के अनुरूप जुताई की जाती है, जिससे ढाल को प्रवणता विभिन्न स्थानों पर अवरुद्ध हो जाती है, फलतः जल की तीव्र प्रवाह में रुकावट पैदा हो जाती है और इसकी अपरदन शक्ति कम हो जाती है। इसके अतिरिक्त समुच्चय पट्टियों में कई प्रकार की फसलों को बोया जाना चाहिए, जिससे यदि ऊपर पट्टियों के मृदा अपरदित होती भी है तो यह नीचे की पट्टियों में उगी फसलों द्वारा निक्षेपित कर ली जाती है और सभी फसलों की को आवश्यकता के अनुसार पोषक तत्व मिलते रहते हैं। इन पट्टियों को पट्टियों की मिट्टी द्वारा वर्षा के समय में वर्षा के समय जल को अवशोषित कर लेने से भीम जल स्तर ऊंचा होता है और भूमि होगा, यहाँ पर भीम दे रखा है, भूमि जल स्तर ऊंचा होता है और मिट्टी नम रहती है। ठीक है, तो ये हमारी दूसरी विधि हो गई। अब देख लेते हैं सीढ़ी नुमा खेतों की व्यवस्था। सीढ़ी नुमा खेतों की व्यवस्था की बात कर लेते हैं। ठीक है, तो बात करते हैं, मतलब एक खेत ऊंचा होगा तो एक खेत नीचा होगा, फिर एक खेत ऊंचा होगा तो दूसरा खेत नीचा होगा। ऐसे में क्या होगा, अगर बाई चांस बहुत तेजी से बाढ़ आती है तो ऊंचा खेत नीचे वाले खेत में गिर कर अपरदन कर कर ये समतल हो जाएगा, मगर यहाँ पर अपरदन, मृदा अपरदन हमें देखने को नहीं मिलेगा। तो बात करते हैं सीढ़ी नुमा खेतों की व्यवस्था। यह तरीका पहाड़ी क्षेत्रों में अपनाया जाता है और सीढ़ीनुमा खेतों की व्यवस्था करके मिट्टी को कटाव रोका जाता है। सीढ़ीनुमा खेतों के द्वारा पानी का वेग अवरुद्ध हो जाता है, परिणता बहुत कम अपरदन कर पाता है और अपरदित मिट्टी की खेती में ही निक्षेपित करता निक्षेपित जो है कर लिया जाता है। बात करें कहीं कहीं खेतों की मेड़ बांध कर भी पानी का वेग मृदा क्षरण रोका जा सकता है। ठीक है, तो ये हमारा हो जाता है तीसरी विधि। अब हम देख लेते हैं चौथी विधि, मतलब तटबंध कि जो तट वगैरह होते हैं जो नदियाँ वगैरह हैं, मैदान, नदियों के मैदान वगैरह होते हैं, नदियाँ बहती हैं, तो वहाँ पर हम तटबंध कर लेते हैं नदियों के, ठीक है। तो बात करते हैं मैदानी भागों में पृष्ठाक्षरण वाले क्षेत्रों में तटबंधों के निर्माण निर्माण किए जाते हैं। इसके निर्माण से गहरे भागों में स्थित गाबों की सतह को ऊंचा करने से बाढ़ों पर भी नियंत्रण किया जा सकता है। इससे मिट्टी क्षरण को काफ़ी हद तक रोका जा सकता है, ठीक है। अगले बात करेंगे नियंत्रण पशु चारण। अगर हम पशु चारण को नियंत्रण कर दें, जैसे उनके पशु चारागाह बना दें और बाहर की जो मैदानी एरिया है उसको हम क्या करें, उसकी घास के लिए उसकी जो वन वगैरह है, झाड़ियाँ वगैरह हैं, उनको हम प्रोत्साहन करें तो उससे भी हमारा मृदा क्षरण देखने को मिल जाता है, मृदा क्षरण बच जाता है, ठीक है। तो मृदा संरक्षण होता है। तो बात करते हैं इसके अंतर्गत पशुओं को चराने के लिए कुछ क्षेत्र निश्चित कर दिए जाने चाहिए। इस इस तरीके को अपनाने से घास में वृद्धि हो वृद्धि रहती है अतः घास ही इसका मृदा क्षरण में भी रुकावट करती है। इसके विपरीत नियंत्रित पशु चारा में घास समाप्त होकर मिट्टी क्षरण को बढ़ावा देती है, ठीक है। अगले बात करते हैं, तो बात करते हैं छठी हमारी विधि हो जाती है फसल अपरदन। अगर हम फसल अपवर्दन अपरदन करते रहें, ठीक है, अपवर्तन करते रहें तो उससे क्या होता है, फसल को चेंजेस के अनुसार बोते रहें तो उससे पैदावार भी बढ़ती है और मिट्टी में जो अपरदन होने की जो क्षमता होती है वो भी कम होती जाती है। जैसे बात करें भूमि के एक टुकड़े पर विभिन्न फसलों को क्रमिक उत्पादन द्वारा मिट्टी के उत्पादन को बढ़ाने रखना बनाए रखा जा सकता है और बहने वाली भूमि पर मिट्टी में को सुधारा जा सकता है। एक अच्छे अपरदन से मिट्टी निर्मातक फसलों से अगली फसल को सहायता मिलती है। उदाहरणतः मिट्टी की वृद्धि के लिए आवश्यक नाइट्रोजन फलियां वाली फल फलियां वाली फसलों, क्लोवर, बात करते हैं जो एजोला जो एजोला हो जाता ना, वही एजोला। तो बात करता था छोटी मटर के छोटी मटर से प्राप्त होती है जो मक्का, कपास, आलू जैसी फसलों के लिए बहुत उपयोगी होती है। इस प्रकार इस पद्धति को सुधारा जा सकता है, ठीक है। अगले की बात करते हैं जो हमारी सातवीं विधि है वो हो जाएगी तुम्हारी आवरण फसलें। कैसी आवरण फसलें? जब हम हवा या जल से मिट्टी क्षरण को बचाने के लिए वनस्पति कम बिल्कुल नहीं होती, उस समय आवरण फसलें मिट्टी को क्षरण से बचाती हैं। बात करते हैं फलियों वाली फलियों वाली फसलें। फलियों वाली जो फसलें होती हैं वो प्रमुखता दालें और बात करते हैं तुम्हारी लताओं वाली फसलें और घास प्रमुख सामान्यतः अवतरण फसलें होती हैं, ठीक है। आवरण सॉरी आवरण फसलें होती हैं जो उसको छाया लेती हैं मिट्टी के लिए और क्षरण होने से रोकती हैं। बात करते हैं जल जल फैलाव के बारे में। अगर जल एक सीधी रेखा में बहेगा तो मिट्टी का कटाव ज़्यादा करेगा। अगर जल को हम फैलाव के अनुसार बहाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, मिट्टी का क्षरण कम करेगा। तो बात करते हैं कम वर्षा वाले क्षेत्रों में बहने वाले बहते हुए जल को ढालों के ढालों के पाद और अवनिकाओं से एकत्र करके उसके लिए भूमि पर काम में लिया जाना चाहिए, इसकी आवश्यकता है। यह गड्ढे, बांध तथा एक साथ से दूसरे स्थान पर जल को सीधे पहुंचाने वाले संसाधनों द्वारा किया जा सकता है। तो बात करते हैं नवी विधि की बात करेंगे तो नवी विधि है तुम्हारी अस्थायी कृषि पर रोक लगाना, ठीक है, जो अस्थायी कृषि होती हैं उन पर रोक लगाना। तो बात करते हैं आदिवासियों द्वारा की जाने वाली इस प्रकार की कृषि के अंतर्गत वनों की बड़ी मात्रा में विनाश किया जाता है, इससे मिट्टी क्षरण को बढ़ावा मिलता है, अतः इस प्रकार की कृषि पर रोक लगाना चाहिए। इसके लिए आदिवासियों को एक स्थान ही स्थान पर बसाया जाए और इस निश्चित भूमि पर ही कृषि करने दी जाए, क्योंकि वो क्या करते हैं, मिट्टी, मिट्टी की अपरदन क्षमता कम हो गई, मतलब उत्पादन क्षमता कम हो गई, फिर नई भूमि उनने वन काटा और वहां पर अपनी नई खेती बना ली। इसके अलावा कृषि के साथ साथ वृक्षारोपण भी किया जाना चाहिए। बात करते हैं दसवीं विधि क्या है। दसवीं विधि है तुम्हारी रक्षार्थ कृषि। कौन सी? रक्षार्थ कृषि। इस इस विधि के अंतर्गत वृक्षों और पौधों के तने, भूखा व भूसा और अन्य संरचनात्मक आवरण फसलों की खेती में ही मशीनों द्वारा मिला लिया जाता है। बात करें कूड़ा करकट मिट्टी को बांध बांधे रखता है, दूसरे दूसरे पानी को सीधी चोटों से उसकी क्या करता है, रक्षा करता है। यह कूड़ा करकट पानी के बहाव को भी अवरुद्ध डालता है, अतः मिट्टी अधिक से अधिक पानी को सोख सकती है। इस अवधि इस विधि में इस विधि को ट्रसी फ्लो, कौन सी, ट्रसी फॉलो, ट्रसी फॉलो भी कहा जाता है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ट्रसी फॉलो, ये आपको कंपटीशन एग्जाम में देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ट्रसी फॉलो कृषि इसको कहा जाता है, ठीक है। अगले बढ़ते हैं, नेक्स्ट की बात करते हैं। तो यहाँ दे रखा है तुम्हारा मिट्टी की प्रदूषण से रक्षा, मिट्टी की प्रदूषण से भी रक्षा करनी चाहिए। वातावरण में पारिस्थितिक नाइट्रोजन और सल्फर डाइऑक्साइड पदार्थ मिट्टी को प्रदूषित करते हैं। ये पदार्थ वर्षक के साथ मिट्टी के अंदर प्रवेश कर जाते हैं और मिट्टी में अम्लीयता को बढ़ाते हैं, साथ ही उस उत्पादन क्षमता को कम कर देते हैं। ऐसी मिट्टियों में कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, फॉस्फेट और रासायनिक उर्वरकों का उपयोग किया जाना चाहिए। कभी-कभी उर्वरक और कीटनाशक दवाइयों की अनुचित प्रयोग से भी मिट्टी प्रदूषित हो जाती है, ठीक है। अतः मिट्टी संरक्षण के लिए आवश्यक है कि इसका सही उपयोग किया जाए, ठीक है। अगले बात करेंगे मिट्टी संसाधन की विवेकपूर्ण प्रयोग। ये भी आपके विधि देखने को मिलती है, मिट्टी संसाधन की विवेकपूर्ण मतलब उपयोगिता हो तभी उसका यूज होना चाहिए, ठीक है, ये भी बात हो जाती है। तो बात करते हैं मिट्टी संरक्षण में विवेकपूर्ण प्रयोग के अंतर्गत उक्त वर्णित मिट्टी संरक्षण का विचार ही नहीं वरन मिट्टी का विवेक उपयोग भी सम्मिलित किया जाता है। यह एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि कृषि भूमि की सिविल और औद्योगिक निर्माणों तथा ग्राम एवं नगरीय जमघटों के लिए किए जा रहे हैं। बात करते हैं तुम्हारा जिसे हम अदक्ष नेतृत्व से रक्षा की जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका ये भी क्वेश्चन समाप्त होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमने यहाँ पर कवर कर लिया। आपको इस वीडियो को अभी एक बार और देखना है, ठीक है। अभी एक बार आपको इस वीडियो को टू की स्पीड में और देखना है। किसकी? टू की स्पीड में इस वीडियो को एक बार आपको और देखना है, आपको बिल्कुल समझ में आएगा, ठीक है। तो अगर अब भी नहीं आया है तो एक बार इसको और देखें। और जिसने हाई स्कूल अच्छी प्रकार से किया होगा, ठीक है, और बात करते हैं इंटर किया होगा, तो ये वाली चीज़ समझ में, में कोई बड़ी बात है नहीं, ठीक है। आप सारे के लोग गांव से भी बिलोंग करते हो क्योंकि आपका कभी ना कभी घर गांव में रहा होगा, ठीक है। अब जो शहर के रहने वाले हैं वो तो इतनी बातें नहीं जानते होंगे, ठीक है। कोई बात नहीं, तो यहीं पर हम वीडियो को रहते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।